मैं अरविंद जी आपसे बात शुरू करूंगा, फिर राजनीतिक लोगों के पास जाऊंगा। कल का जो घटनाक्रम रहा, हरियाणा में कांग्रेस हारी और जम्मू कश्मीर में भी कांग्रेस पराक्रम नहीं दिखा पाई कहीं कोई। वहां की जीत, वहां की सरकार फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला की है, उनके परिवार की है। कांग्रेस दो अंक, अंकों में नहीं पहुंची, दहाई में भी नहीं पहुंची, नब्बे में से। अब उसके बाद से सारे जो एलाइज थे कांग्रेस के, जो इस यानी आठ अक्टूबर से पहले तक कांग्रेस को मजबूत मान रहे थे, राहुल गांधी को जननायक मान रहे थे, उन सबके टोन बदल गई, सब प्रवचन मोड में है। मैं संजय राउत को सुन रहा था, वो कह रहे थे राहुल गांधी में के पास विजन नहीं है और कांग्रेस एरोगेंट है। क्या सपा के भी लोग वही करे, अखिलेश जी ने तो चौबीस घंटे के भीतर ही लिस्ट जारी कर दी। अब रास्ता किधर जाता दिख रहा भाई?
देखिए अमिताभ जी, आपने बिल्कुल सही कहा, कांग्रेस की स्थिति बहुत बुरी है और भारतीय जनता पार्टी को जो हरियाणा में सफलता मिली है वो ऐतिहासिक है। ऐतिहासिक इसलिए है कि स्वतंत्र भारत के इतिहास में हरियाणा में किसी को भी लगातार तीन बार सरकार बनाने का अवसर नहीं मिला है। कांग्रेस वहां पे भारतीय जनता पार्टी से लगातार तीन बार पराजित हुई है और भाजपा की वहां सरकार बन रही है। दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर की बात करें तो वहां भी कांग्रेस की जो स्थिति है वो लोएस्ट है। आप बताइए, पूरे जम्मू क्षेत्र में केवल और केवल एक सीट कांग्रेस को मिली है, इससे बड़ी शर्मनाक स्थिति कुछ हो नहीं सकती है। और चार पांच सीटें जो उसको कश्मीर में मिली है वो केवल एन सी के नाते मिली। तो एक तरह से यदि हम कहें कि जम्मू कश्मीर में कांग्रेस का सफाया हो गया है तो इसको अतिशयोक्ति नहीं कहेंगे, ये ये सच्चाई है, वहां की हकीकत है।
जी।
अब दूसरी बात आ जाते हैं कि इनके दलों का, साथी दलों का व्यवहार कैसा है। तो आपने कहा ना कि न सहा जाए न रहा जाए, मैं कहूंगा तुम्ही से लड़ाई, तुम्ही से मोहब्बत और तुम्ही से लड़ाई, दुहाई रे दुहाई। तो स्थिति यही है। अब ये जो इंडी गठबंधन है, भानुमति का पिटारा है और विरोधाभासी गठबंधन। विरोधाभासी इसलिए इसमें जो दल हैं इनके हित नहीं मिलते हैं और कांग्रेस के जितने इसमें सहयोगी हैं वो कहीं ना कहीं कांग्रेस की ही जमीन कब्जा करके कांग्रेस को ही दबा के आए, चाहे वो samajwadi party हो या राष्ट्रीय जनता दल हो या टी एम सी हो या एन सी पी हो, सबने कांग्रेस का ही जमीन हथियाया है। तो हथियाई हुई जमीन वो छोड़ना नहीं चाहते हैं और कांग्रेस अपनी जमीन लेना चाहती है। तो इस मानसिकता से गठबंधन आगे चलना बड़ा मुश्किल है। तो वहां तो विरोधाभास थी, लेकिन एक अवसर मिल गया है।
जी
कांग्रेस ने जिस तरह से हरियाणा में प्रतीकात्मक रूप से भी अपने सहयोगियों को साथ नहीं लाया है, तो एक अवसर उनके मित्र दलों को मिला है और वो प्रहार कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने भी किया है, शिवसेना ने भी किया है, संजय राउत ने किया है और दूसरे नेताओं ने भी बोला है, और अखिलेश जी को भी मुझे लगता है जिस तरह से अपमानित किया गया, और जहां तक मेरे पास सूचना है अहिरवाल बेल्ट से वो एक दो सीटों पे लड़ना चाहते थे सम्मानजनक तरीके से, लेकिन राहुल गांधी और कांग्रेस के द्वारा जब उनको वैल्यू नहीं दिया गया तो चुप हो गए कि ठीक है आप लड़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसकी भी एक आज जो घोषणा हुई है samajwadi party की तरफ से, मुझे लगता है प्रतिक्रिया है, और samajwadi party मुझे नहीं लगता है कि उत्तर प्रदेश में कोई तवज्जो दे।
ठीक जी,
जी।
ठीक है, ठीक है अरविंद जी। जब आप अपने मैदान में किसी को खेलने नहीं देंगे तो दूसरे के मैदान में आप खेलने की इच्छा भी क्यों रखें? और चाहे मान लो इच्छा रख भी लें और आपकी इच्छा ठुकरा दी जाए तो आपको सार्वजनिक तौर पर शिकायत करने का भी हक हासिल नहीं। उत्तर प्रदेश में मान लीजिए akhilesh yadav आपको दस में एक सीट भी ना दे या गाजियाबाद की दे दें, जैसी सूचना है कि वे गाजियाबाद दे देंगे, लोकसभा में भी गाजियाबाद दी थी, डॉली लेनी थी, मान लीजिए नहीं दें तो आप तो कुछ बोलने की स्थिति में भी नहीं ना। आप बोलोगे अशोक यादव बता देंगे हरियाणा में क्या हुआ, मध्य प्रदेश में क्या हुआ, जम्मू कश्मीर में क्या हुआ। मसला यहां पर आके फंस गया है अशोक जी। लेकिन एक बात है, जो करना जो किया वही करते आप, लेकिन हमने दो चार दिन का गैप तो रखते। अभी दुर्घटना घटी और ऊपर से आपने लिस्ट जारी कर दी। नहीं भाई, कांग्रेस थोड़ा हरियाणा के दुर्घटना को जब्त तो कर लेती। आज का ही मुहूर्त बताया था क्या पंडित जी ने कि बोले ना आज ही करहल से लेके मजमा तक सब डिक्लेयर कर दो। अशोक जी
देखिए अमिताभ जी, सबसे पहले तो मैं आज नौ अक्टूबर को मान्यवर कांशीराम जी का परिनिर्वाण दिवस है और इस अवसर पर मैं उनको सादर नमन करता हूं और उनके बताए हुए संकल्प पे samajwadi party चलती रहे। दूसरी बात जो आपने सवाल किया उस सवाल पे अगर आते हैं तो आज का जो आपने कहा कि पंडित जी ने वक्त बताया था या समय बताया था, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने शुरू से ही कहा है कि बात सीट की नहीं है, बात जीत की है। और ये अपने लिए भी उन्होंने कहा था और अपने सहयोगी दलों के लिए भी उन्होंने कहा था। कांग्रेस पार्टी से मान लीजिए ठीक है हरियाणा में हम लोगों को सीट नहीं मिली, लेकिन फिर भी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने हमारे बड़ा दिल दिखाते हुए आम आदमी पार्टी की तरह तो वहां पे कुछ ऐसा किया नहीं। उन्होंने कहा ठीक है, अगर कांग्रेस पार्टी वहां जीत जाती है तो बात जीत की, हमें सीट नहीं मिली कोई बात नहीं है, हमारा मेन उद्देश्य है कांग्रेस पार्टी वहां जीत जाए तो भी हमारा यहाँ पे हम लोग बैठते तो आज मैं ओवर कॉन्फिडेंस में रहता, मेरा भी सीना छप्पन इंच का रहता।
जी
हालांकि हम लोगों का तो जेनेटिकली है, पॉलिटिकली नहीं है, लेकिन वो हम लोग आज ओवर कॉन्फिडेंस में रहते हैं अमिताभ जी। तो अब वो बात नहीं है। अब कांग्रेस पार्टी को अगर वहां पराजय मिली तो कष्ट हमको भी है, लेकिन वहीं पे आज झगड़ा करने का वक्त नहीं है, बात इंट्रोस्पेक्शन का है, आत्ममंथन का है। क्यों ऐसा हो रहा है मध्य प्रदेश से लेकर के हरियाणा तक ऐसा हालात क्यों बन रही है कि हाथ में आई हुई जीत जो है चली जा रही है। तो इसको आत्ममंथन करने की जरूरत है। गुलजार साहब ने कहा था कि जिंदगी यूं हुई बसर तन्हा, काफिला साथ और सफर तन्हा। काफिला साथ है, साथ में चलना चाहिए, सफर अकेले करने में कभी-कभी दिक्कतें आती हैं। अब इसको कांग्रेस पार्टी को या उनके शीर्ष नेतृत्व की तो बात मैं नहीं कर रहा हूं, लेकिन वहां पे छत्रप ऐसे डेवलप हो गए हैं कांग्रेस पार्टी में जो इस तरह की समस्याएं उनकी वजह से झेलनी पड़ रही है। और एक पार्टी को नहीं, हम कहें अगर एक अब अगर ज्वाइंट फैमिली है अमिताभ जी, तो ज्वाइंट फैमिली में किसी एक मेंबर के साथ अगर कोई दिक्कत होती है तो पूरे परिवार को उसका कष्ट होता है। तो हम लोगों का यही स्थिति है इंडिया गठबंधन में होने के नाते हमें भी कष्ट है। दूसरी बात देखिए, आज सवाल फिर मैं उत्तर प्रदेश पे आता हूं जिसको भी कोरिलेट किया जा रहा है कि आज ही क्यों। हमारा मानना है कि हमारे पास समय नहीं है, बिल्कुल समय नहीं है। और हमें हमारे आज मुख्य विपक्षी दल samajwadi party की जिम्मेदारी बनती है कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के दसों सीटों पर पटखनी देना।
जी
उसके लिए हमसे जो भी हो पा रहा है हम उसको जल्दी से जल्दी उसको करके अपनी रणनीति पे आगे बढ़ना चाहते हैं। और कांग्रेस पार्टी को अभी भी हम यही कह रहे हैं, हमारे भाई हैं कांग्रेस पार्टी के लोग, उनको हम एकोमोडेट करने के लिए आज भी तैयार हैं और कल भी तैयार थे।
जी,
हमारा दिल बहुत बड़ा है, हम लोग हमेशा जो है खुले मन से, खुले दिल से अपने सहयोगियों को साथ लेकर के चलते हैं और इसी को हम लोग अपने आगे भी कार्यक्रमों में लेकर चलने का प्रयास करेंगे।
ठीक है ठीक है।
अमिताभ
मतलब ये है कि भाई लड्डू तो नहीं देंगे लेकिन चूरा बचेगा तो दे देंगे, डिब्बा झाड़ देंगे, हाथ रख हाथ रखे फैला रहो, डिब्बा को चूरा उरा देंगे। ठीक, मंदिर के बाहर ऐसा होता था। तो अशोक जी ने कहा, नसीम भाई आपके पास आ रहा हूं, अशोक जी ने कहा कि नहीं अब समय नहीं बचा, और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि भाजपा को पटकनी देनी इसलिए समय नहीं, तुरंत आज ही जारी करो। मैं कुछ नाम पढ़ता हूं। तेज प्रताप को जब अखिलेश जी ने कन्नौज लड़ने का फैसला किया था उसी दिन तेज प्रताप को बता दिया गया था कि तुमको हम लड़ाएंगे करहल बाई इलेक्शन। ठीक, लिस्ट की जरूरत नहीं, तेज प्रताप को लिस्ट की जरूरत है नहीं, अशोक जी भी जानते हैं और हम तो जानते ही हैं। इरफान सोलंकी की पत्नी को पहले से बता दिया गया था कि भाई तुम चुनाव लड़ोगी, वहां दो इरफान सोलंकी की पत्नी के अलावा कोई दूसरा लड़ भी नहीं सकता सपा से ढंग का। अवधेश प्रसाद सांसद फैजाबाद, अशोक जी नाम पर ध्यान दीजिएगा, क्या वो लड़के को लेके अखिलेश जी के यहाँ आए थे, अखिलेश जी ने आशीर्वाद दिया था, उनने कहा भाई इनकी इनको टिकट दे दो, जिम्मेदारी मेरी। बोले जाओ जिम्मेदारी तुम्हारी रहेगी। क्या उनको भी लिस्ट की जरूरत नहीं। लालजी वर्मा जब चुनाव जीते थे लोकसभा का, तभी उन्होंने akhilesh yadav से कह दिया था मेरी पत्नी लड़ेगी चुनाव, ये ध्यान रखना। बोले हो नहीं। रमेश बिंद जब ये मिर्जापुर से चुनाव लड़े, अनुप्रिया पटेल के खिलाफ भाजपा छोड़ के आए सपा में और हार गए, उसके बाद इन्होंने मझवा की सीट पर अपना गमछा रख दिया था कि नहीं, और अखिलेश जी को बता दिया था कि भाई मेरी मेरी बिटिया को एडजस्ट करना पड़ेगा, वो मझवा से लड़ेगी। ये जितने छह नाम हैं इनमें से किसी को लिस्ट की जरूरत नहीं थी, सब अपनी अपनी तैयारी में लगे भाई। इसमें चौंकाने वाला नाम कौन सा है? सबको मालूम है चुनाव लड़ेंगे। मिल्कीपुर में बताओ इस लिस्ट का कोई मतलब है? सब जानते हैं कि अवधेश बाबू का लड़का लड़ेगा। खैर नसीम खान साहब, आपके साथ आपके साथियों की हमदर्दी खत्म हो गई, बेदर्दी हो गई ये तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन हमदर्दी खत्म हो गई और सब अपने अपने जेब में छोटा छोटा आईना लिए है, कोई बात होती तुरंत आपको आईना दिखाने लगते हैं। आपने इस गलतियों पर गलती क्यों? आपने जो मध्य प्रदेश में किया वही हरियाणा में किया और वही जम्मू कश्मीर में किया। आप सत्ता बांटना नहीं चाहते हो और जमींदारी पूरी चाहते हो। नहीं, बिना बांटे सत्ता कहां मिलेगी? इसीलिए akhilesh yadav ने झटका दे दिया। नसीम बाबू नहीं
नहीं अमिताभ जी, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी।
जी, फिर कैसा भैया?
निश्चित रूप से हरियाणा में हमारी निश्चित रूप से हमारे हरियाणा में हमारी सोच के खिलाफ नहीं, नहीं पूरे देश के विश्लेषकों, खासकर मैं ये कह दूं सर्वे वाले, टेलीविजन वाले और जितने भी भारतीय जनता पार्टी के शुभचिंतक है, उन सबकी सोच के खिलाफ हरियाणा में जो रिजल्ट आया है हमारे खिलाफ, तो निश्चित रूप से हमारे ऊपर सवाल खड़ा हो रहा है और इसका पार्टी मंथन करेगी। जहां तक उत्तर प्रदेश की बात है, ये सवाल आप लोगों की तरफ से टेलीविजन के माध्यम से, आप लोगों के माध्यम से उठाया जा रहा है। जहां तक आपके सवाल की बात है कि आपने खुद अभी जवाब दे दिया कि ये जो छह नाम है इन पे क्लेम ही samajwadi party का था। और रही बात इसकी, आप ये बोल जो रहे हैं कि आपके बीच में खटास पैदा हो गई, झटका दे दिया, ऐसी कोई बात नहीं है। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी और हमारा शीर्ष नेतृत्व निश्चित रूप से एक साथ है, उनका उनके बीच में जो है समझौता है, गठबंधन है, किसी तरीके का कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है। हमारे हमारे राष्ट्रीय महासचिव प्रभारी ने अभी साफ साफ कहा कि हम साथ मिलकर के लड़ेंगे। उत्तर प्रदेश के अंदर जैसे हमने लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को पीछे धकेलने का काम किया था, ऐसे ही उपचुनाव में हम भारतीय जनता पार्टी को इन सीटों पर हराएंगे।
जी
रही बात इसकी गठबंधन की, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि इन सीटों पर samajwadi का क्लेम था, उन्होंने उन्होंने पहले नाम दे दिए सबके सामने, मीडिया के सामने।
हमने भी दसों सीट पर अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी थी। हमने संविधान बचाओ सम्मेलन, संविधान सम्मान सम्मेलन, और हमने इसकी तैयारी की है।
जी ठीक
दस दस हजार आदमी इकट्ठा हो रहा है। अलीगढ़ में खैर विधानसभा के अंदर अभी नसीमुद्दीन सिद्दीकी साहब के नेतृत्व में दस हजार आदमी की मीटिंग हुई, मीरापुर में मीटिंग हुई, गाजियाबाद में बूथ सम्मेलन हुआ। इसका मतलब ये नहीं है कि हम दस सीटों पर सम्मेलन कर रहे हैं तो हम samajwadi को पीछे धकेल रहे हैं, बल्कि ये है कि जहां samajwadi का कैंडिडेट चुनाव लड़ेगा, हमारा वर्कर, बूथ वर्कर उनके साथ खड़ा होकर, उनके प्रत्याशी के साथ खड़ा होकर, akhilesh yadav जी की विचारधारा के साथ खड़ा होकर के, राहुल जी की विचारधारा के साथ खड़ा होकर के पार्टी प्रत्याशी के लिए काम करेगा।
ठीक ठीक
दसों सीट पर samajwadi भी काम कर रही है, दसों सीट पर कांग्रेस भी काम कर रही है।
ठीक है
माननीय अध्यक्ष अजय राय जी के नेतृत्व में और akhilesh yadav जी के नेतृत्व में जहां जिस सीट पर समझौता होगा उस पर कांग्रेस और samajwadi का गठबंधन योगी सरकार के प्रत्याशियों को हराने का काम करेगा।
जी, ठीक ठीक है नसीम बाबू, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
अभी किसी तरह की कोई लड़ाई नहीं है। हाँ, टेलीविजन चैनल खुद जरूर टेलीविजन चैनल जरूर मौका ढूंढ रहे हैं बीच में लड़ाई कराने का।
अरे रुक जाओ भाई, ठीक है, अरे रुक जाओ, रुक जाओ भैया, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ।